Hi everyone and a very uh, good afternoon to all of you and you are most welcome. Welcome to Selection Target. कैसे आप सभी लोग और आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी यूट्यूब क्लास में। तो फिर स्टार्ट करेंगे आज का सेशन जो कि होने वाला है आपका बीपीएससी रिलेटेड प्रैक्टिस सेशन है। चलिए तो कंफर्म कर दें कि ऑडियो वीडियो क्लियर है या नहीं, तो फिर स्टार्ट किया जाएगा आज का सेशन। हमारे बीच काफ़ी लोग लाइव हैं इस समय। मधु जी हैं, प्रीति, अमरेंद्र और मुकेश, मेनका, प्रीति, आर्या, नीलम, कल्पना, राजू, शिवानी, मानव, सुप्रिया, एकता, अर्चना। और अगर आप लोग सेशन को शेयर कर देंगे बाकी बच्चों को भी पता चल जाएगा कि क्लास अब शुरू है ना। चलिए चलिए एक बार कंफर्म कर दें सब कुछ क्लियर है। चलिए मैं ठीक हूँ पूर्णिमा जी, आप कैसी हैं? केशव, आकांक्षी, रत्ने, शिवानी, समर सिंह, अर्चना, राम प्रकाश जी। चलिए हुमैरा, प्रिया, राधे राधे, है ना। क्लास भी दो चार दिन बाद हो रही है इसलिए बच्चे अब धीमे धीमे ज्वाइन करेंगे, जुड़ रहे होंगे, आज उनको खबर हो जाएगी। बिन फातिमा, गॉड ब्लेस। चलिए क्लियर है, okay, thank you for the confirmation. मैं ठीक हूँ, एकदम बढ़िया हूँ मैं, कि आप लोगों की दुआओं से सब कुछ बढ़िया है, ठीक है। वॉइस थोड़ा स्लो आ रही है क्या? वॉइस में कोई प्रॉब्लम है? क्योंकि मेरी साइड से तो वॉइस एकदम ठीक है, मैंने एक बार कंफर्म किया था, चेक भी किया था मैंने। एक बार आप लोग भी कंफर्म कर दें कि ऑडियो क्लियर है या नहीं। खुशबू, मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? जय श्री राम। चलिए ओके, तो चलिए शुरू किया जाए आ, आज का प्रैक्टिस सेशन, फिर बाकी बातचीत हम लोग करेंगे बाद में, ठीक है। तो कि आ, पहले क्लास हो जाए अच्छे तरीके से। ओके चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने और आपकी स्क्रीन पर है, इसका आंसर दीजिएगा, क्या होगा बताएं। Question number first is lots of money have been spent more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताएं। चलिए बता दीजिए। बिल्कुल, चलिए तो पहला क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बता दीजिए।
और मैं एक चीज़, मैं आपको एक लिंक सेंड कर रहा हूँ। मैं इसलिए ऐसा करता हूँ क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको अभी भी कभी-कभी क्लास की इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है, ठीक है। तो आप लोग ना इससे ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम का चैनल, जिसमें आपको क्लास की इन्फॉर्मेशन मिलती है। ये मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, कुछ लोग फर्स्ट का बी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग फर्स्ट का डी आंसर कर रहे हैं, अलग-अलग आंसर आ रहा है। बट बहुत ही अगर सिंपल तरीके से मैं सारी चीज़ों को आपको एक्सप्लेन करूं तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ a lots of, a lots of कभी नहीं होता। आपको पता है कि अ लॉट ऑफ होता है, ठीक है, या फिर आप लॉट्स ऑफ देखा होगा आपने ऐसा। ये क्या होता है, ये आपका डिटरमाइनर होता है। क्या होता है, डिटरमाइनर होता है। और इसके बाद में जो नाउन आता है, ठीक है, अगर काउंटेबल होगा तो प्लूरल होगा, और अगर अनकाउंटेबल होगा, मान लीजिए, ठीक है, क्या होगा, अनकाउंटेबल होगा तो सिंगुलर होगा। तो अगर सिंगुलर होगा तो जाहिर सी बात है वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। तो यहाँ पर मनी क्या है, मनी आपका अनकाउंटेबल नाउन होता है। अगर ये अनकाउंटेबल नाउन है, यहाँ पर हैव नहीं होगा। आपको पता है कि हैज़ का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाएगा और यहाँ पर एस नहीं होगा। तो मिस्टेक आपको क्या मिली, मिस्टेक आपको मिली दो, एक तो ये वाली और एक ये वाली। तो इसलिए राइट ऑप्शन जो होगा वो आपका हो जाएगा more than one of the above वाला, यहाँ पर ऑप्शन सही हो जाएगा। वेरी सिंपल, ठीक है। इतना सिंपल सा सवाल, फिर भी बहुत से बच्चों ने गलती की क्योंकि आप भूल जाते हैं कि आप बीपीएससी दे रहे हैं और बीपीएससी बहुत ही इजी पेपर बनाता है, भले ही कुछ गलतियां वहाँ पर वो ऑप्शंस में मिस्टेक रहती हैं, लेकिन ऑप्शन की वजह से वो पेपर टफ हो जाता है। वो ऑप्शन होता है डी वाला। तो जस्ट बी केयरफुल, ये बात याद रखिए, ठीक है। केयरफुली आंसर कीजिए, जल्दी आंसर, जल्दीबाजी में आंसर नहीं करना है। हम लोगों को A B C D choose नहीं करना है, हमें अपना सिलेक्शन लेना है भाई, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू का क्या होगा, the injured man sent to the hospital more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताइए। चलिए answer the question number two. बहुत बढ़िया क्वेश्चन, एकदम कॉन्सेप्चुअल है, ठीक है। मोर देन वाले ऑप्शन को भी ध्यान रखना है बिल्कुल। चलिए इसमें भी आंसर आ रहा है, कुछ लोग डी आंसर कर रहे हैं, कुछ लोग सी आंसर कर रहे हैं और बाकी लोग ध्यान नहीं देते। <laughs> देखिए बात को समझिए, मैंने आपको एक सिंपली देखिए, जब भी मैं अपने कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूँ उसमें बहुत सारी चीज़ों को मैं समझाता हूँ, और मैंने आपको समझाया, एक ट्रायंगल समझाया है। मैं हमेशा एक ट्रायंगल की बात करता हूँ, ठीक है। मैंने हमेशा एक ट्रायंगल की बात की, और वो जो ट्रायंगल होता है ना, वो वर्ब का ट्रायंगल होता है। क्या होता है? वर्ब का ट्रायंगल होता है। जिस व्यक्ति ने भी इस ट्रायंगल को समझ लिया उसने GRAMMAR को समझ लिया। ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है जो आज मैं पब्लिकली बता रहा हूँ, ये बात जान लीजिए। ये मैंने अभी सिर्फ, अ, पेड क्लासेस में ही बताया। ये वर्ब का एक ट्रायंगल होता है जिसमें आपको ये देखना है कि इसमें वर्ब को तीन तरीके से, आ, आपको समझना पड़ेगा। पहली चीज़ कि वर्ब आपकी सिंगुलर आएगी कि प्लूरल आएगी। पहले तो आपको ये पता किया जाता है कि वर्ब हमारी सिंगुलर आएगी कि प्लूरल आएगी। फिर दूसरा हमको ये पता करना होता है कि वर्ब जो होगी वो किस टेंस के बेस पर होगी। यानी वर्ब एक ही है बट आपको तीन तरीके से उस वर्ब को वेरीफाई करना है। जैसे बैंक में सारे लोग आप देखते कभी बैंक गए हुए हैं, एक जगह पर आप जमा करेंगे फिर वो वहाँ भेजेगा, वहाँ वेरीफाई होगा, दूसरे काउंटर में वेरीफाई होगा, फिर तीसरे काउंटर में वेरीफाई होगा, फिर पैसा कहीं और से मिलेगा। उसी तरह से वर्ब को पहले ये चेक कीजिए कि सिंगुलर आएगा कि प्लूरल आएगा, फिर ये चेक कीजिए कि किस टेंस में आएगा, और फिर ये चेक कीजिए कि वो एक्टिव में आएगा कि पैसिव में आएगा, ये भी चेक किया कीजिए। इस ट्रायंगल को समझना बहुत ज़रूरी है। तो इंजर्ड मैन है, उसने भेजा नहीं है बल्कि उसको भेजा गया है। इंजर्ड मैन को ले जाया गया है, भेजा गया है। तो यहाँ पर सेंट नहीं आएगा, यहाँ पर आएगा वॉज सेंट आएगा, याद रखिएगा। अगर पास्ट टेंस की बात कर रहे हैं तो वॉज लगा दीजिए ना, अगर ये प्रेजेंट टेंस की बात है तो इज सेंट लगा दीजिए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर लिखा हुआ टू द हॉस्पिटल, और चूंकि इंजर्ड मैन का अगर हॉस्पिटल भेजा गया तो उसका इलाज होगा वहां पर। यानी अगर जिस बिल्डिंग का इस्तेमाल उसी पर्पस के लिए किया जाए जिस पर्पस के लिए वो बनी है, उसके पहले हम आर्टिकल दा का इस्तेमाल नहीं करते। तो यहाँ पर दो मिस्टेक है, ये और एक ये। इस वजह से आपका इसमें जो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, more than one of the above वाला। पॉइंट समझ में आ गया ना? इस ट्रायंगल को समझिए, ये इसे कहते हैं कॉन्सेप्ट। आप जितना सोचते हैं ना उससे ज़्यादा डीप कॉन्सेप्ट मैंने अभी, मतलब मैंने हमेशा अपने सेशंस में पढ़ाया हुआ है। मेरी क्लासेस जो भी बच्चा अटेंड करता है तो यही कहता है कि वाओ, है ना, looking like a wow, so elegant, है ना, so beautiful, looking like a wow, ये वाला सीन हो जाता है। अगला क्या होगा बताइए। Many an accident have recently taken place, more than one of the above, none of the above, ये याद रखिएगा। बताइए चलिए, सेंटर में स्कूल का नाम नहीं है। अब देखिए दो बार एडमिट कार्ड जारी होते हैं, बीपीएससी वाले दो बार जारी करते हैं। पहले वाले में आपको सिटी बताया जाएगा केवल बस, दूसरे वाला जो आएगा उसमें आपको सब कुछ डिटेल मिलेगी स्कूल कहाँ पर है, ताकि पेपर लीक ना हो। इसीलिए बीपीएससी के पेपर लीक नहीं हुआ करते जल्दी।
और यूपी का तो पता ही है आपको, बताने की ज़रूरत नहीं मुझे। अब देखिए मैनी के बाद में आपको मैंने बताया कि मैनी के बाद में अगर डायरेक्ट कोई नाउन आएगा तो वो हमेशा प्लूरल होगा, और अगर मैनी के बाद में आर्टिकल ए या एन आता है तो आगे आने वाला नाउन जो होगा वो सिंगुलर नाउन होगा। तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी, क्योंकि फिर ये जो मैनी होगा ना ये किसका काम करेगा, एडजेक्टिव का काम करेगा, और ये आपका नाउन हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप वर्ब लगाएंगे, क्योंकि वर्ब सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, तो यहाँ पर होगा हैज़ हो जाएगा, यहाँ पर याद रखिएगा। इस तरह से इसमें केवल एक ही मिस्टेक है, क्या वो है B will be the right option, यहाँ पर हो जाएगा एकदम सिंपल से। बात समझ में आ गया, एकदम क्लियर। चलिए प्रीति जी राधे राधे, पॉइंट क्लियर हो गया ना, समझ में आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ का क्या होगा बताएं। Question number four is none but the friends are responsible for this mishap, more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताइए, चलिए बता दीजिए इसमें। देखिए इसमें आपको समझना पड़ेगा, देखिए दो चीज़ें आपको जो कंफ्यूज करती हैं उस कंफ्यूजन को समझिए। वो कंफ्यूजन क्या है कि एक होता है नथिंग बट और एक होता है नन बट। नथिंग बट होता है, एक नन बट होता है, ठीक है, और एक नन ऑफ होता है। पॉइंट को समझिएगा, एक नथिंग बट होता है, एक नन बट होता है, एक नन ऑफ होता है। जब नथिंग बट होता है इसमें इसके अकॉर्डिंग आपको वर्ब का इस्तेमाल करना है, जो कि आपको भी पता है कि सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल किया जाएगा। नन बट वाला रूल जो होता है इसमें नियरेस्ट सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब लगाते हैं। आपने पढ़ा होगा जैसे ईदर और, आपने पढ़ा होगा नीदर नॉर और नन बट, और, और आप देखेंगे नॉट ओनली बट आल्सो वाला भी रहता है, लेकिन यहाँ पर जो नियरेस्ट सब्जेक्ट होगा उसके अकॉर्डिंग आपको वर्ब लगानी है। तो ये नन बट वाले में जो आपका नियरेस्ट सब्जेक्ट है वो ये है फ्रेंड्स, जो कि प्लूरल है, तो यहाँ पर आर लगा हुआ है, प्लूरल है, रिस्पॉन्सिबल है फॉर दिस मिसहैप, तो इसमें कोई मिस्टेक नहीं है, यहाँ पर आएगा नन ऑफ द अबव आएगा। लेकिन अगर नथिंग बट है तो नथिंग के अकॉर्डिंग सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल होगा, क्योंकि ये आपका क्या है, इनडेफिनिट प्रोनाउन है। और जब नन ऑफ होगा तो भी आपका सिंगुलर आएगा। कई कई किताबों में लिखा रहता है कि सिंगुलर और प्लूरल यूज करते हैं, कई किताबों पर सिंगुलर लिखा रहता है। ये अलग अलग बुक का लफड़ा रहता है, इसमें तो हम भी दावा नहीं करते। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर क्या मान लेगा ये हम भी नहीं जानते हैं, और आप देख ही रहे हैं दो एक दो सवालों में विवाद हो रहा है हमेशा। बट बेसिकली नन जो होता है वो सिंगुलर हो जाता है।
तो इसमें राइट ऑप्शन क्या होगा? कोई मिस्टेक नहीं है, नन ऑफ द अबव हो जाएगा, याद रखिएगा। इज दैट क्लियर? पॉइंट समझ में आ गया? ये हैं आपके बेसिक्स पॉइंट। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर दीजिएगा, इसमें क्या होगा बताएं। सर फोर डेज हैं, अब तो क्या टेस्ट देना हेल्पफुल होगा? अगर आपको हेल्पफुल लगे तो आप दीजिए, नहीं लगे तो मत दीजिए। अब ये तो आपको डिसाइड करना है ना बेटा। रिस्पॉन्सिबल टू का इस्तेमाल तब होता है जब आप किसी व्यक्ति के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, किसी व्यक्ति के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं। जैसे मैं कह दूं I am responsible to you, तब टू का इस्तेमाल होता है। All the evidence were against him and he was held guilty, more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताइए। ठीक है, चलिए, all the evidence were against him and he was held guilty, more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताइए। देखिए अगर आप गौर करेंगे तो यहाँ पर एविडेंस क्या है, देखिए ऑल क्या है, ऑल आपका एडजेक्टिव है, तो एविडेंस क्या होता है, अनकाउंटेबल नाउन है। एविडेंस क्या है, एविडेंस आपका अनकाउंटेबल नाउन है, है कि नहीं? मुझे एक चीज कंफर्म करें, एविडेंस आपका अनकाउंटेबल नाउन है कि नहीं है? और जो ऑल है वो क्या है, वो तो आपका एडजेक्टिव है। तो क्या एडजेक्टिव के अकॉर्डिंग वर्ब लगाई जाएगी या फिर नाउन के अकॉर्डिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाएगा? तो यहाँ पर चूंकि यहाँ पर अनकाउंटेबल नाउन है और वो सिंगुलर होता है, तो यहाँ पर वर नहीं होगा, यहाँ पर वॉज का इस्तेमाल किया जाएगा। तो all the evidence was against him and he was held guilty, तो A will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई। मतलब नाउन का पहले चैप्टर का रूल पहला वाला ही भूल गए है ना। एविडेंस को एविडेंस ही लिखा जाएगा, कभी भी एविडेंसेस नहीं लिखा जा सकता, कभी भी एविडेंसेस नहीं लिखा जा सकता। बात समझ में आ गई। चलिए, so right option is A यहाँ पर हो जाएगा, वेरी सिंपल। इसके बाद में अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर दीजिएगा। Hardly I had reached the airport when the plane had arrived, more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताइए। चलिए बताइए इसमें क्या होगा, है ना। आज हो क्या गया, सब रॉन्ग जा रहा है। ये जब पढ़ाई छूटती है ना उसका नतीजा होता है ये।
जो लोग बातों को मानते हैं ना, देखिए बच्चे दो तरह के होते हैं, एक वो जो अपनी धुन में चलते हैं, एक वो जो टीचर के बताए रास्ते पर चलते हैं। हम लोग हमेशा कहते हैं कि सिर्फ प्रैक्टिस में मत जूझ रही है, आप दस जगह प्रैक्टिस करते हैं, अगर आप एक जगह एक घंटा बैठ करके आप मतलब चार घंटे पाँच घंटे प्रैक्टिस में वेस्ट कर देते हैं, एक घंटा आप डिटेल पढ़ना शुरू कीजिए डेली, एक बार ख़त्म हो जाए पूरा ए टू जेड, फिर शुरू कीजिए डिटेल को, फिर ख़त्म हो जाए फिर शुरू कीजिए डिटेल को। डिटेल आपका सर्कुलेशन में बना रहना चाहिए, बना है तो आपको आएगा, क्योंकि हम भी डिटेल ही पढ़ते हैं ना, हम डेली प्रैक्टिस थोड़ी करते हैं बैठ कर, इसलिए कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है। यहाँ पर क्या होगा आपको पता है हार्डली आई हैड, इसमें अगर आप गौर करेंगे तो आपको पता है यहाँ इन्वर्जन होगा, तो आपको लिखना पड़ेगा हार्डली हैड आई, इन्वर्जन होगा। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि वेन लगना चाहिए तो वेन लगा हुआ है, ठीक है, और वेन के बाद वाला क्लॉज जो होगा वो वर्ब की सेकेंड फॉर्म में होगा, तो यहाँ पर हैड अराइव नहीं होगा, हैड को रिमूव करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दो मिस्टेक आपको दिखाई देंगी, एक यहाँ इन्वर्जन की मिस्टेक है और यहाँ पर एक टेंस की मिस्टेक है। तो यहाँ पर क्या होगा, D will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिए। बात समझ में आ गई, ठीक है, इज दैट क्लियर? तो ये आपको कॉन्सेप्ट याद रखने हैं, और याद रखने का तरीका जो सबसे मजबूत तरीका है वो ये है कि आप डेली कॉन्सेप्ट का रिवीजन करें। प्रैक्टिस भले ही एक घंटा करें ना दो घंटे करें, लेकिन कॉन्सेप्ट डेली पढ़ें, ये बात याद रखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या होगा वो बताइएगा। The manager along with the staffs were honoured by the owner of the company, more than one of the above, none of the above. इसमें क्या होगा बताएं। बिल्कुल अनाया। चलिए इसमें क्या होता है, manager along with the staffs were honoured. अब देखिए आपको पता है कि अलोंग विथ हो या विथ हो या टुगेदर विथ हो या एज वेल एज हो या लाइक हो, अनलाइक हो, एक्सेप्ट हो, सब रूल ऐसे याद रहेंगे। कब याद रहेंगे? जब आप पढ़ेंगे डेली। तो आपको पता है कि जो आपका पहला सब्जेक्ट होता है, फर्स्ट सब्जेक्ट, उसके अकॉर्डिंग वर्ब का इस्तेमाल किया जाएगा। तो यहाँ पर वर नहीं होगा, आपको यहाँ पर वॉज का इस्तेमाल करना होगा। Were honoured by the owner of the company, passive में होगा। तो यहाँ पर क्या होगा आपका, B will be the right option, यहाँ याद रखिएगा। इज दैट क्लियर? बात समझ में आ गई, ठीक है। ये डी क्यों लगा रहे हैं आप लोग?
ठीक है, आपको पता है कि अलॉन्ग विथ, ये with along with together with में जो पहला सब्जेक्ट होता है ये सिंगुलर है, वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। और ये उनको सम्मानित किया गया था, ये बात क्या होगी, पैसिव में होगी, तो पैसिव के लिए वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाया जाएगा। और ये बाई भी आप देख रहे हैं पूरा पैसिव का स्ट्रक्चर है, और ये नाउन ऑफ द नाउन वाला है, तो इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। तो B will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा। अच्छा, स्टाफ्स का मतलब होता है कि जो प्लूरल है, स्टाफ में एक लोग तो होते नहीं, स्टाफ में कई लोग होते हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? ठीक है, स्टाफ का प्लूरल स्टाफ्स नहीं हो सकता है क्या? मुझे एक चीज़ आप लोग बताएँ, ठीक है, एक इसको कंफर्म करें कि क्या स्टाफ सिंगुलर, स्टाफ का प्लूरल क्या होता है, ये मुझे बताइए आप लोग, ठीक है। स्टाफ ही प्लूरल होता है। अच्छा रुक जाइएगा ज़रा, मैं चेक कर लेता हूँ एक बार, ठीक है। ओके देखिए मुझे एक, हाँ ठीक है कोई बात नहीं, मुझे इसमें डाउट हो रहा था इसलिए मैंने सोचा कि मैं खुद ही चेक कर लेता हूँ कि स्टाफ का प्लूरल क्या होगा, ठीक है। और अगर उसमें है तो कोई बात नहीं, ठीक है। चलिए ये तो आपके बुक में दिया हुआ है ना, ये एसपी बख्शी में फिर रॉन्ग प्रिंटेड होगा, स्टाफ ही है अभी तक देखा है सर, कोई बात नहीं। अगर इसमें मिस्टेक है तो एक बार इसको आप कंफर्म कर लीजिएगा, ये बुक में शायद रॉन्ग प्रिंटेड होगा, तो अगर ऐसा है तो कोई बात नहीं, बी ऑप्शन आप, आप डी मान लीजिएगा, ठीक है। ठीक है, मैंने भी स्टाफ का स्टाफ पता नहीं, मुझे लगा होता होगा प्लूरल होता होगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, चलिए ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट का क्या होगा बता दीजिएगा, उसको ठीक कर लेंगे, ठीक है, डोंट वरी।
Two third of the land have been ploughed, इसमें क्या होगा बताइए? More than one of the above, इसमें क्या होगा बताइए? चेक कर लीजिए, मैं भी चेक कर लूँगा, कभी कभी होता है तो अगर आप उस चीज़ में है ना, आ, सर एस पी बख्शी में ही रॉन्ग है, मैंने देखा है। अच्छा देखा है ना आपने, ठीक है, उसको देख लीजिएगा, ठीक है। अगर आपको डी लगता है तो ठीक है, उसको चेक कर लेंगे बाद में। Two third of the land have been ploughed, more than one of the above, none of the above, इसमें क्या होगा बताइए। देखिए सबसे पहली बात तो ये कि आपने यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है टू लिखा हुआ है, तो यहाँ पर जो थर्ड होगा वो प्लूरल होगा और यहाँ पर आप एस लगेगा, ठीक है। बात समझ में आ गई कि टू के लिए यहाँ पर थर्ड्स लगेगा। वैसे तो मैंने जैसे मैंने कहा थर्ड पर्सन, तो थर्ड क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। लेकिन अगर मैंने बोला टू थर्ड्स, तो यहाँ पर थर्ड्स जो होगा वो नाउन हो जाएगा, ठीक है। तो ये नाउन हो जाएगा, तो यहाँ पर थर्ड्स लिखना पड़ेगा, two thirds of the land. लेकिन जो यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है टू थर्ड्स ऑफ, ये एक डिटरमाइनर है जो कह रहा है कि दो तिहाई हिस्सा किसका, लैंड का। तो ये आपका सब्जेक्ट है, नाउन है, और लैंड अनकाउंटेबल है, तो यहाँ पर हैज होगा, क्या होगा, हैज बीन होगा, याद रखिएगा। तो यहाँ पर भी एक मिस्टेक है और एक मिस्टेक यहाँ पर भी है, तो इसलिए डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही होगा कि two thirds of the land has been ploughed, ठीक है। तो D will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा। पॉइंट इज क्लियर, ठीक है। ये बात समझ में आ गई आप लोगों को। अब इसमें तो कोई डाउट नहीं है, बता दीजिए, क्योंकि लैंड अनकाउंटेबल है तो जो सब्जेक्ट होगा आपका, जो नाउन होगा उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगी, सो सिंगुलर आएगी, और टू के अकॉर्डिंग यहाँ पर थर्ड्स हो जाएगा, याद रखिए। Is that clear? चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या होगा बताइएगा। More than one room vacant. Sir Oxford dictionary में सर जी स्टाफ को सिंगुलर एंड स्टाफ को प्लूरल माना है, आप सही हैं। चलिए Preeti ji thank you for the confirmation, ठीक है। बाकी एक बार और चेक कर लेंगे बच्चों की तसल्ली के लिए, बच्चे भी चेक कर लेंगे, इसलिए मैंने उसको लीव कर दिया अभी के लिए, ठीक है। एक है ना, आपने कंफर्म किया तभी आपने बोला होगा, और बाकी लोग भी अपना देख लीजिएगा। इसमें क्या होगा बताइए, ठीक है। More than one room vacant, इसमें क्या होगा? बात ये नहीं होती ना, बच्चे करेंगे गुरुजी हमने आज तक कभी स्टाफ का स्टाफ नहीं पढ़ा। अब ज़रूरी नहीं कि नहीं पढ़ा तो ऐसा होता नहीं होगा, पॉइंट ये है। तो अगर चेक कर लेंगे एक बार, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, इसमें इज आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, इज आएगा, याद रखिएगा इज, ठीक है। आप जानते हैं कि अगर मोर के बाद में कोई नाउन आएगा वो भी प्लूरल नाउन आएगा, तो आपका वर्ब कैसा होगा, प्लूरल वर्ब होगा। और यदि मोर देन वन वाला है तो आपको यहाँ पर सिंगुलर वर्ब का इस्तेमाल करना है। ठीक है, बात समझ में आ गई। So the right option is A यहाँ पर हो जाएगा, वेरी सिंपल। यहाँ भी कह रहे सर ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में चेक मैंने भी किया गूगल करके, तो स्टाफ ही स्टाफ ही प्लूरल आ रहा है। हाँ महजबीन फातिमा के सर जी मंदिर गए थे। हाँ आज वो चढ़ाया जाता है ना शिव जी को चूरा, पूड़ी गुड़ इन सब का चीनी का चूरा बनता है ना, वो चढ़ाया जाता है। मैं गया हुआ था आज। <laughs> Question number ten, half of the hotels closed today, इसमें क्या होगा बताइए। चलिए चलिए बता दीजिए क्वेश्चन नंबर इसमें क्या होगा बताइए। Half of the hotels closed today, ठीक है। अब देखिए half of the hotels closed today, इसमें क्या होगा बताइए। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो हाफ ऑफ है, है ना, जैसे टू थर्ड होता है, वन फोर्थ होता है, कुछ भी होता है, वो होता है कि एक्चुअली में डिटरमाइनर होता है। उसके बाद में जो नाउन आएगा वो कैसा है, प्लूरल है, तो वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल आएगी। तो टुडे के लिए आप यहाँ, यहाँ पहली बात तो यही प्लूरल है, तो यहाँ पर आप आर लगा दीजिए, सिंपल से हो जाएगा, A will be the right option. ठीक है, याद रखिएगा। बात समझ में आ गई, चलिए इसको याद रखिएगा। सेशन अच्छा लग रहा हो तो एक लाइक तो बनता है ना, एक लाइक बनता है और एक शेयर भी बनता है। तो do like and share the session, okay. चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्या होगा बताइए। ठीक है, question number eleven is Rahul said I am here to help you all. Sir BPSC का रिकॉर्डेड बैच अदर एग्जाम की प्रैक्टिस के लिए भी इनफ है ना? आप एक बात बताइए, क्या अदर एग्जाम में पांच ऑप्शंस आते हैं? नहीं आते, चार ही आते हैं। केवल बीपीएससी में पांच ऑप्शन आते हैं। तो ऑप्शन के बेस पर तो बिल्कुल हेल्पफुल नहीं होगा अदर एग्जाम्स के लिए। ठीक है, रही बात कॉन्सेप्ट की, तो उसमें ट्वेंटी थ्री प्रैक्टिस सेशंस हैं, तो उससे सबको सारे एग्जाम्स कवर नहीं हो जाते हैं कि एकदम कवर हो जाएंगे। उसके लिए आप डिटेल में पढ़िए पहले, उसके बाद प्रैक्टिस कीजिएगा तो सारे एग्जाम्स के लिए कवर हो जाएगा, सिंपल से। ठीक है, चलिए इसमें क्या होगा बताइए। अब इसमें क्या होगा कि आपको पता है कि बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। ठीक है, Rahul said that he was there to help us all, here का देयर हो जाएगा, याद रखिए, इज नहीं होगा, यहाँ हेयर नहीं होगा, तो B will be the right option यहाँ पर हो जाएगा। Very simple, is that clear? Question number twelve का क्या होगा बताइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का क्या होगा? They should follow all the instructions carefully. Sir मेरा सेंटर भागलपुर गया है, अगर आप भागलपुर गया है सेंटर ना, तो वहाँ उससे मिल के आइएगा, वो यूट्यूबर नहीं है वो आनंद, भागलपुर का आनंद, उससे मिल के आइएगा फिर, ठीक। <laughs> अब मिलिएगा तो मेरा भी परिचय करवा दीजिएगा। चलिए राधे राधे रियू। अब देखिए they should follow the all, अब देखिए इसमें क्या होगा, all the instructions should be carefully followed by them, C will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, C will be the right option, एकदम क्लियर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का क्या होगा बताइए। I wish I a bird. Sir E M R S को टारगेट के, देखिए मैं बेटा समस्या है ना कि सारे एग्जाम्स के लिए हम एक टीचर नहीं पढ़ा सकता है ना, <laughs> है ना। ई एम आर एस वगैरह के लिए तो आप नॉर्मल प्रैक्टिस जो करते हैं साढ़े बारह बजे वाली, वो भी पर्याप्त है यदि आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हैं तो। अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए बस, तो आप सारे एग्जाम्स निकाल लेंगे इसमें, चाहे ई एम आर एस हो चाहे डी ट्रिपल एस बी हो। यहाँ पर क्या होगा, वर्क का इस्तेमाल किया जाएगा, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पर हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, काश में चिड़िया होता तो झट्टे से भागलपुर पहुँच जाता <laughs> और काश में बाज होता तो आपको टांग के भागलपुर पहुँचा देता। <laughs> यहाँ पर क्या होगा, वर प्लूरल लगेगा, ठीक है, याद रखिएगा। बात समझ में आ गई। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का क्या होगा बताइए। देखिए हमारे यहाँ जो कॉन्सेप्ट बैच हैं, जो कॉन्सेप्ट पढ़े हुए हैं, वो भी E M R S qualify कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती उसमें, है ना। बस आपको बढ़िया से कॉन्सेप्ट पता हो तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। Question number fourteen, I have visited Kashmir, इसमें क्या होगा बताइए। अब वही तो पैडागॉगी उसमें आती है और मैं पैडागॉगी पढ़ाता नहीं हूँ, इसलिए मैं ई एम आर एस का बैच नहीं चला सकता। मेन रीज़न यही है, पैडागॉगी आती है वो हम पढ़ाते नहीं। देखिए इसमें क्या होगा, कोई भी आपको वर्ब का इस्तेमाल नहीं करना। विजिट जब आपका वर्ब होता है तो नो प्रैपो, और जब यही आपका नाउन का काम करता है तो टू प्रैपोजिशन का इस्तेमाल। इसमें इसमें ये आपका वर्ब है तो उसमें नन ऑफ द अबव होगा, कोई प्रैपोजिशन नहीं लगेगा। E will be the right option यहाँ पर है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का क्या होगा बताइए। <laughs> चलिए इसमें क्या होगा, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में I have been living here last three months, इसमें क्या होगा बताइए।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में I have been living here last three month. चलिए कोई बात नहीं, ऐड आ गया तो उसको भी देख लिया कीजिए। <laughs> देखिए इसमें क्या है कि यहाँ पर अगर लास्ट के बाद में कोई नंबर आ जाए तो फॉर लगाते हैं, और अगर कोई नंबर ना आए तो सिंस लगाते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर क्या होगा, फॉर होगा, A will be the right option. ठीक है, क्या होगा, A will be the right option हो जाएगा। I am been living here, since नहीं होगा, सिंस तब होता है अगर लिखा होता कि सिंस लास्ट मंथ लिखा होता, तो अगर लास्ट मंथ होता तो सिंस आता। अगर लास्ट के बाद में कोई नंबर लग गया है तो फॉर का इस्तेमाल करेंगे, A will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिए। ठीक है, बात समझ में आ गई, इज दैट क्लियर? हाँ, राखी सिंस नहीं होगा, फॉर ही होगा। ठीक है, और दोनों का रीज़न मैंने आपको समझा भी दिया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का क्या होगा बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का क्या होगा बताइए। Gandhi ji used to walk in the morning, Gandhi ji used to walk in the morning, इसमें कौन सा टेंस होगा? चलिए बढ़िया है ना, घर आ रही है बहू तो। Gandhi ji used to walk in the morning, इसमें क्या होगा कि यूज्ड टू क्या है, पास्ट की हैबिट को दिखाता है, तो यहाँ पर सिंपल पास्ट टेंस हो जाएगा, याद रखिएगा। A will be the right option, simple past, क्योंकि ये पास्ट की हैबिट को दिखाता है। ठीक है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म भी है इस वजह से। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का क्या होगा, it is time you the station, बताइए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में it is time you the station, इसमें क्या होगा बताइए। देखिए एक बात मैं आपको समझा देता हूँ, यहाँ पर क्या होगा, आपको पता है कि अगर इट इज टाइम लिखा हुआ है तो हमको वर्ब की सेकेंड फॉर्म यानी कि रीच्ड का इस्तेमाल करना होगा, और यहाँ पर B will be the right option हो जाएगा यार। ठीक है, बात समझ में आ गई। क्वेश्चन नंबर एटीन का क्या होगा, man of means, man of means idiom का मीनिंग क्या होगा बताइए।
चलिए, कल शिवरात्रि थी, भांग वांग तो नहीं खा लिए हैं आप लोग? <laughs> क्योंकि उस दिन बहुत लोग भांग का सेवन कर लेते हैं, ठंडाई जिसको बोलते हैं, ठंडाई। अभी होली भी आ रही है, उसमें भी ठंडाई चलेगी, है ना। एक बार मेरे साथ ये हादसा हो चुका है। मैन ऑफ मीन्स, इसका क्या होगा? अ वेल्दी मैन। मीन्स माने होता है आय, यानी जिसकी आय अच्छी हो, मतलब कि a wealthy man, C will be the right option हो जाएगा, याद रखिएगा। एक बार मैं ट्वेल्थ में था और होली के दिन मैं दोस्तों के साथ घूमने निकल गया। एक चौराहे पर बढ़िया चल रही थी, ठंडाई पिलाई जा रही थी। फिर क्या हुआ कि हमें लगा, वो हमने पूछा भी कि इसमें भांग तो नहीं, बोला नहीं है, नॉर्मल है। जब पिया तो वो भांग वाली ही थी। पीने के बाद में घर के पास थोड़ा पहुंचे ही पाए थे, इतना ज़ोर का चक्कर आया कि एक जो <laughs> रोड साइड बनी रहती, वो जो होती हैं क्या बोलते हैं, सीट बनी रहती है सीमेंटेड, उसमें जा कर के लेट गए और वहीं पर सो गए। उसमें सो गए हम, रोड के किनारे ही सो गए। <laughs> अब देखिए इसमें क्या होगा, public festival that takes place in the street with music and dancing. Carnival, carnival festivals हुआ करते हैं ना, सबके शहर में होते होंगे, सबके ज़िले में भी होते हैं। A will be the right option हो जाएगा। कार्नेज का मतलब जहाँ पर बहुत हत्या होती है वो, ठीक है, मतलब मांस जो एक कह सकते हैं हत्या। कैनिबल मतलब नरभक्षी कह सकते हैं, ठीक है, जो इंसानों का मांस खाते हैं। तो A will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिए। ठीक है, बात समझ में आ गई। क्या करते अब धोखे में चली गई तो चली गई, पी गए, पी गए तो भैया अब तो <laughs> फिर मेरा दोस्त आया, वो मुझे उठा के, के मतलब मुझे जगा करके घर लेकर के आए। घर पे आकर के मैं सो गया फिर से। किसी ने मुझे कुछ नहीं बोला, ये सोच करके कि अभी तो होश में नहीं है, क्या फ़ायदा, जगेगा तब इसकी कुटाई करेंगे। बट मैं जब सो के उठा तब भी किसी ने कुछ नहीं कहा, ठीक है चलो जाने दो, अब दोबारा नहीं करना है। चलिए, सिनोनिम ऑफ फ्रिस्क, इसका क्या होगा बताइए। डांट पड़ी, बच गए, पिटाई कायदे की हो जाती। सिनोनिम ऑफ फ्रिस्क का क्या होगा बताइए। देखिए फ्रिस्क माने होता है आनंद से उछलना, खुशी। जैसे कभी अपने गाय के बछड़े को देखा जो नया नया पैदा होता है कितना उछलता है, या घोड़े का बच्चा कितना उछलता है, उसको भी फ्रिस्क बोलते हैं, यानी गैम्बल करना, डांस करना। तो ये मिलाकर के डी ऑप्शन सही हो जाएगा, याद रखिए। ठीक है, क्या भांग पीना अच्छी बात होती है? बिल्कुल अच्छी बात नहीं होती भांग पीना, बहुत गंदी बात होती है, अभी नहीं चाहिए। लेकिन आजकल क्या है ना कि अब जब लोग शराब पी सकते हैं तो फिर भांग कौन सी बड़ी चीज़। <laughs> आजकल हर कोई शराब पीने लग गया है, फैशन चल गया। टीवी में देखते हैं दिन भर कि बड़े बड़े लोग बढ़िया अच्छे से ग्लास में बढ़िया पी रहे होते हैं, को लगता है बड़ी अच्छी चीज़ है। आजकल छोटे छोटे बच्चे दस दस साल के बच्चे सिगरेट पीते हैं, बियर पीते हैं। एंटोनिम ऑफ फैनेटिकल, नशा किसी भी तरह का हो ख़राब होता है मेरी नज़र में। इसमें क्या होगा बताइए, एंटोनिम ऑफ फैनेटिकल। फैनेटिकल का मतलब होता है जो बड़ा ही ज़िद्दी किस्म का व्यक्ति होता है, कट्टर किस्म का व्यक्ति होता है, उसको बोलते हैं फैनेटिकल। ये नहीं होगा क्योंकि ऑब्स्टिनेट का मतलब ज़िद्दी होता है, ये सिनोनिम हो जाएगा। अनयील्डिंग जो झुकता नहीं है, ठीक है, ये भी क्या हो जाएगा आपका एंटोनिम हो जाएगा। अनडॉगमेटिक, सॉरी सिनोनिम ये भी हो जाएगा। अनडॉगमेटिक मतलब जो डॉगमेटिक नहीं है, तो ये इसका एंटोनिम हो जाएगा। C will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई बिल्कुल, है ना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का क्या होगा बताइए। Question number twenty two is she is as intelligent as her brother is. इस पे क्या होगा बताइए। चाय का नशा, किसी का भी नशा हो खराब होता है। चाय का भी, चाय जो लोग बहुत चाय पीते हैं ना, बहुत ज़्यादा मात्रा में चाय पीते हैं, वो भी बीमार रहते हैं, कोलाइटिस हो जाता है उनको। तो चाय भी हिसाब से ही पिया कीजिए, ज़्यादा चाय पीना भी नुकसानदायक है। She is as intelligent as her brother is, इसमें क्या होगा बताइए। देखिए जो यहाँ पर एज हर ब्रदर है, ये आपका क्या है, एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा, याद रखिए। ठीक है, एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन कह सकते हैं, क्योंकि एज एज जो है वो कंपैरिजन दिखाता है, तो ये एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन यानी एज हर ब्रदर क्या हो जाएगा, एडवर्ब क्लॉज हो जाएगा। C will be the right option यहाँ पर जाएगा सिंपल। बात समझ में आ गई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का क्या होगा बताइए। Question number twenty three is he speaks like a born orator. वैसे बोलता है जैसे पैदाइशी हिटलर हो। <laughs> हिटलर मतलब मैंने हिटलर इसलिए बोला क्योंकि हिटलर एक बहुत बड़ा ओरेटर था, है ना, बहुत अच्छा बोलता था वो, ठीक है। बाकी ओरेटर मतलब वक्ता। He speaks like a born orator, इसमें क्या होगा बताइए। देखिए लाइक अ बॉर्न ओरेटर जो होगा वो आपका एडजेक्ट सॉरी एडवर्ब फ्रेज हो जाएगा, क्योंकि आप बोल के देखिएगा। ही स्पीक्स, वह बोलता है, कैसे बोलता है, यानी उसका बोलने का तरीका क्या है, उसका मैनर क्या है, लाइक अ बॉर्न ओरेटर, इसलिए ये क्या हो जाएगा, एडवर्ब फ्रेज हो जाएगा, याद रखिएगा। C will be the right option. ठीक है, बात समझ में आ गई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का क्या होगा बताइए। Question number twenty four is no one is promoted to a higher class unless he is examined. Make it simple. Simple बनाइए, क्या होगा बताइए। चलिए रेणु सिंह सर आप एक्सप्लेन बहुत अच्छा करते हैं, thank you so much for your compliment. चलिए question number 24 is no one is promoted to a higher class unless he is examined. Make it simple. Simple बनाना है मतलब एक सब्जेक्ट एक वर्ब होगा। तो देखिए लिखा है no one is promoted to a higher class without being examined, ये बात बिल्कुल सही है। यहाँ पर इज प्रमोटेड को ओनली प्रमोटेड कर दिया गया जो कि गलत हो जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर मीनिंग चेंज है क्योंकि पैसिव ही बनेगा, ये भी रॉन्ग है, और इसके साथ में प्रमोटेड नहीं लिखा हुआ, ये भी रॉन्ग है। तो A will be the right option यहाँ पर हो जाएगा, याद रखिए। बात समझ में आ गई, very good. Question number 25 का क्या होगा बताइएगा। Do this और you will be punished, make it complex. आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है। देखिए जो लोग कॉन्सेप्ट पढ़े रहते हैं ना, वो उस तो कॉन्फिडेंट होते ही हैं कि मुझे आंसर कर रहा हूँ मैं, तो मैं अपने लॉजिक के साथ मैं आंसर कर रहा हूँ। मिस्टेक होती है थोड़ी बहुत, चलता है, अलग बात है। लेकिन जिन्होंने कभी कॉन्सेप्ट नहीं पढ़े वो अगर गलती कर रहे हैं, फिर सीख रहे हैं गलती कर रहे हैं, इसका मतलब है कि वो अभी मतलब उनका स्लो डाउन चल रहा है, अभी बहुत तुक्के ही चल रही है, है ना। तो अगर आपको नौकरी लेनी है, आपको बहुत कॉन्फिडेंट होकर के आंसर करना पड़ेगा। Do this और you will be punished. अब देखिए अनलेस लिखा हुआ है बट यहाँ पर नॉट नहीं आएगा, क्योंकि आप सेंटेंस पढ़ के देख लीजिए ना। जब तक कि तुम ये करोगे तुम सज़ा नहीं पाओगे, जब तक कि तुम नहीं करोगे तुम सज़ा नहीं पाओगे, ये तो गलत हो गया ना कि जब तक कि तुम ये नहीं करोगे सज़ा नहीं पाओगे, ऐसी कौन सी बात हो गई, ये तो गलत बात है ना, तो ये रॉन्ग है। और इसके साथ में ये डू नॉट लगेगा नहीं, so C will be the right option हो जाएगा, ये बात याद रखिएगा। राखी के अनुसार हैव यू फास्ट, आज किस बात का फास्ट? फास्ट तो कल था, इन्होंने रखा होगा कल, <laughs> कल थी ना शिवरात्रि, आज तो फास्ट तोड़ने का दिन है। चलिए क्वेश्चन नंबर, बस ठीक है, आज के लिए इतना ही है। 25 सेशंस, आज 25 क्वेश्चंस ही बन पाए हैं, ठीक है। बट आप आज के क्वेश्चंस में कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे अच्छे थे, बड़े बेसिक कॉन्सेप्ट थे जो डेफिनेटली बहुत हेल्प करेंगे आपको आपके एग्जाम के लिए। के बावजूद भी मैं आपको यही सलाह दूंगा कि जो भी पढ़ते हैं बढ़िया से पढ़िए, ठीक है, कॉन्सेप्ट के साथ में। और जो लोग TGT PGT की प्रिपरेशन करते हैं और GRAMMAR के डिटेल्ड कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, वो इस नंबर पर 9889292697 नंबर पर क्वेरी कर सकते हैं। हमारा समर्थ बैच अभी भी बढ़िया स्पीड्स में अच्छे से बढ़िया चल रहा है।
अच्छा, अरे तिलक तो लगा हुआ है, वो कोई बात नहीं, तिलक तो कल भी लगता है आज भी लगता है <laughs> कोई दिक्कत नहीं है। कल तो मैं लौटा था वहाँ से। चलिए Ram, okay, thank you and thank you all. आ, कल तो मैं लौटा था जहाँ पर शादी में गए थे, तो आपको पता है क्या क्या दशा हुई है। मेरे पैरों में भी रंग लगा हुआ है। <laughs> जैसे लेडीज़ लोग नहीं लगाती है अपने पैरों में रंग, तो ससुराल से लौटी है तो पैरों में रंग लगता है, मेरे पैरों में भी रंग लगा हुआ है। इसलिए मैं स्लीपर्स पहन के नहीं जा सकता कहीं भी, ये मेरे लिए आफत हो गई। कल चेहरे में भी थोड़ा सा रंग लगा था, बट वो छूट गया है। मेरे हाथ भी रंगे हुए थे, बट ये सब तो छूट गए। हाँ। <laughs> चलिए, हम्म, बिल्कुल ठीक है, ओके। चलिए बात समझ में आ गया, ठीक है। तो फिर आज के लिए इतना काफ़ी है। और okay guys, bye bye, love you all and आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ससुराल साइड शादी थी क्या? हाँ हाँ बिल्कुल, उसी साइड में शादी थी, बिल्कुल। <laughs> चलिए ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, और आप लोगों से मुलाकात होगी अब कल। और जो लोग बैचेस के लिए पूछते रहते हैं, क्वेरी करते रहते हैं, उनके लिए डिटेल्स मैं आप यहाँ पर पेस्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है? तो उसमें क्वेरी कीजिएगा व्हाट्सअप में। बाकी आप लोगों से मुलाकात होगी अब कल। कल संडे है, बट मैं कोशिश करूँगा कल भी आपकी क्लास हो जाए, ठीक है। तो आप लोग कल भी संडे को क्लास को ज्वाइन कीजिएगा, ठीक है। कोशिश करूँगा, अब दावा नहीं कर सकता कि इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि एक थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई है थोड़ा सा, वो भी हमको हैंडल करना है, देखना पड़ेगा। मासी जी की तबीयत सही नहीं चल रही, बहुत क्रिटिकल कंडीशन में आईसीयू में एडमिट है, वो भी सोच रहे हैं कि क्या करें, उसका, उनका भी क्या करिए। इस वजह से मैं दावा नहीं कर सकता, बट कोशिश करूँगा, जैसा भी होगा आपको इन्फॉर्म मिल जाएगा। उसके लिए आपको पता है ना क्या करना है कि जो मेरी पब्लिक वाली टेलीग्राम का जो आ, लिंक है मैं वो सेंड कर दे रहा हूँ, आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा प्लीज़, ठीक है। ज्वाइन कर लेंगे तो आपको हमेशा इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, आप कभी भटकेंगे नहीं, आपको कभी किसी चीज़ की टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी, क्लास होगी कि नहीं होगी, क्या होगा। बस सीधे इस ग्रुप को विजिट कीजिए और आपको मालूम चल जाएगा क्लास है या नहीं है, ठीक है। ये लिंक मैंने यहाँ पर ड्रॉप कीजिए, क्लिक कीजिए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और बस जैसा भी होगा कल मैं इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही है। थैंक यू सो मच, आपसे मुलाकात होगी कल या परसों, बट मैं कोशिश करूँगा। बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार, जय।